Hello guys, welcome back to your YouTube channel SK study. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और यहां पर लेके आए हैं class 12th Hindi के पांच सबसे इंपॉर्टेंट वाले टॉपिक। सर इसमें क्या बताने वाले सर आपको 10 बहुविकल्पी बताएं, मतलब 10 अंकों का सर आपका क्या बताने वाले हैं, बहुविकल्पी यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है ना। अच्छा ठीक है सर, और क्या बताने वाले हैं सर हम आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण gadyansh सर कितने नंबर का सर, 10 अंकों का सर आपके पेपर में आता है सर, 10 नंबर का आपका क्या बताने वाले हैं सर, ये आपका gadyansh को सर बताने वाले हैं। और सर 10 नंबर का आपका सर जी क्या बताने वाले हैं हम, आपका padyansh बताने वाले हैं। वहीं पे आपका 10 नंबर का jivana parichay बताएंगे और आपका 5 नंबर का कहानी बताएंगे। तो मतलब यहाँ पे जोड़ेंगे तो टोटल 45 अंक, टोटल कितना आ जाएगा सर जी, 45 मार्क्स आपको मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कराने वाला हूँ। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले वीडियो को लाइक नहीं किए तो यार आज का वीडियो लाइक टारगेट 1000 है, मुझे आशा है कि आप लोग लाइक कर देंगे और आप अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर से जरूर क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बहुविकल्पी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। पहला यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्न जो आपके सामने है वो है प्रेमचंद की कहानी का नाम क्या है सर। प्रेमचंद की कहानी का जो नाम है कफन। सर जो कफन है किसकी है सर जी, यह प्रेमचंद्र की कहानी सर। कफन किसकी है सर जी यह कहानी, तो जो प्रेमचंद्र है सर जी यह, यह किसकी सर कहानी है, तो प्रेमचंद्र जो है सर जी, यानी कि प्रेमचंद्र की कहानी सर क्या है, कफन है। क्या सर जी, कफन है। क्लियर है ना, क्लियर है कि नहीं? चलिए सर जी, क्या सर जी, कफन है, ठीक है ना। चलिए अगला यहाँ पे देखेंगे, अगला क्या है यहाँ पे, विद्या निवास मिश्र निबंधकार है सर। विद्या निवास मिश्र निबंधकार है तो ये ललित निबंध के निबंधकार है सर। किसके, ललित जो निबंध होता है, ललित निबंध के निबंधकार कौन है सर जी, विद्या निवास मिश्र है। कौन है सर जी, विद्या निवास मिश्र है। अगला यहाँ पे है सर कल्पलता के लेखक सर कौन है यहाँ पे, कल्पलता के लेखक है सर जी, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी के सर किसके लेखक है, कल्पलता के लेखक है। अच्छा एक और है अशोक के फूल। अशोक के फूल किसकी रचना है, तो ये सर जी हजारी द्विवेदी की है। किस, हजारी प्रसाद द्विवेदी है। अगला यहाँ पे है सर जी, क्या यहाँ पे है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे है आपका कि हरिशंकर परसाई कि जैसे उनके दिन फिरे किस विधा की रचना है, तो यह एक कहानी है। यह एक सर क्या है, कहानी है। क्या यह एक कहानी है, क्लियर है। अगला यहाँ पे है चौथा प्रश्न है। चौथा प्रश्न यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए, यहाँ पे प्रश्न बोल रहा है क्या भूलूं क्या याद करूं, आत्मकथा है सर, किसका है सर जी, तो हरिवंश राय बच्चन की। किसका है सर जी, हरिवंश राय बच्चन का है। अगला यहाँ पे निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध संग्रह है। तो जो आलोक पर्व है यह किसका सर जी? हजारी प्रसाद द्विवेदी का एक निबंध संग्रह है। क्या है सर जी? एक निबंध संग्रह है। अगला यहाँ पे विषम्य क्या है? विषम, विशस्य, विशस्य, विस्मोद, विस्मोष धम की गद्य विधा है सर जी। कौन सी विधा है? मतलब कि किस प्रकार की रचना है, किस प्रकार की रचना है? यह एक सर क्या है? नाटक है। क्या है ऐसा एक सर? नाटक है। अगला यहाँ पे प्रश्न है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित साहित्य सहचर किस विधा की रचना है? यह किस विधा की रचना है? ये बात इन्होंने पूछा। तो आप सीधा बताएँगे यहाँ पे ये क्या है सर जी? तो यह एक आलोचना है सर। क्या है यह? एक आलोचना है। क्या है सर? यह एक आलोचना है। अगला है आठवां प्रश्न, क्या है? जैसे उनके दिन फिरे। क्या यहाँ पे जैसे उनके दिन फिरे निम्न में से किसकी कहानी संग्रह है? तो यह है हरिशंकर परसाई का। सर किसका है? हरिशंकर परसाई का है। अगला यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न क्या है थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की रचना है? तो ये है आपका साहित्य और समाज। किसका है सर? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की रचना है। अगला है यहाँ पे प्रश्न, पिताजी संस्मरण के लेखक है सर। पिताजी संस्मरण के लेखक सर कौन है? तो जो पिताजी संस्मरण के लेखक हैं वह है आपके कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। सर किसके हैं? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। अगला यहाँ पे आपका प्रश्न, प्रश्न क्या है ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, कला और संस्कृति के लेखक है। जो कला और संस्कृति लेखक कौन सर? डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल। कला और संस्कृति लेखक कौन है? डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल। अगला यहाँ पे प्रश्न है, साहित्य सहचर। क्या सर? साहित्य सहचर के लेखक हैं सर जी हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। कौन है सर? हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। अगला यहाँ पे प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद की कृति है सर। जयशंकर प्रसाद की कृति कौन है सर? ध्रुव स्वामिनी। ध्रुव स्वामिनी सर किसकी कृति है? यह है जयशंकर प्रसाद की। किसकी कृति है सर? जयशंकर प्रसाद की। अगला यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न नंबर चौदह। चौदह प्रश्न नंबर क्या बोल रहा है? ध्रुव यात्रा कहानी के लेखक हैं। ध्रुव यात्रा कहानी के लेखक जैनेन्द्र कुमार है सर। कौन है? जैनेन्द्र कुमार है। ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे आपका क्या आएगा? वो आएगा सर आपका gadyansh. सर क्या आएगा? gadyansh. जो आपके सामने gadyansh है इसी का हम लोग उत्तर देंगे। सर gadyansh है क्या यहाँ पे? gadyansh है, रमणीयता और नित्य नूतनता अन्योन्याश्रित है। रमणीयता के अभाव में कोई भी चीज मान्य नहीं होती। नित्य नूतनता किसी भी सर्जक की मौलिक उपलब्धि की प्रामाणिकता सूचित करती है।
और उसकी अनुपस्थिति में कोई भी चीज़ वस्तुतः जनता व समाज के द्वारा स्वीकार नहीं होती। सड़ी गली मान्यताओं से जकड़ा हुआ समाज जैसे आगे बढ़ नहीं पाता, वैसे ही पुरानी रीतियों और शैलियों की परंपरा लीक पर चलने वाली भाषा भी जन चेतना की गति देने प्रायः असमर्थ ही रह जाती है। भाषा समुच युग चेतना की अभिव्यक्ति का एक सशक्त माध्यम है और ऐसी सशक्तता तभी वह अर्जित कर सकती है जब वह अपने युगानुकूलन, युगानुकूल सही मुहावरों को ग्रहण कर सके और भाषा सामाजिक भाव प्रकटीकरण की सुबो, सुबोधता के लिए ही उद्दिष्ट है और उसके अतिरिक्त उसकी ज़रूरत ही सोची नहीं जाती। अब सबसे पहला यहाँ पे प्रश्न मिलेगा आपको करने के लिए, उसके पहले आपको आंसर कैसे करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, लिखना है यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या। क्या लिखना है? प्रश्नोत्तर संख्या। उसके बाद gadyansh जहाँ से शुरू हो रहा है उसको लिखिएगा, फिर डॉट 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 करके कहाँ तक लास्ट तक लिखिएगा जहाँ पे क्या हो रहा है सर, खत्म हो रहा है। उसके बाद सबसे पहला यहाँ पे आंसर देना है कि उपयुक्त gadyansh के शीर्षक और लेखक का नाम क्या है, तो सीधा लिखेंगे प्रस्तुत gadyansh प्रोफेसर सुंदर रेड्डी हैं और इसके जो पाठ का शीर्षक है वो क्या है, इस पाठ का नाम भाषा और आधुनिकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है वो यहाँ बोल रहा है रमणीयता और नित्य नूतनता किस प्रकार किस प्रकार अन्योन्याश्रित है। तो रमणीयता और नित्य नूतनता एक ही सिक्के के दो पहलू की तरह एक दूसरे पर क्या होते हैं सर, आश्रित होते हैं। क्या होते हैं? आश्रित होते हैं। अगला यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न ये बोल रहा है कि उपयुक्त gadyansh में लेखक ने किस बात पर बल दिया है। तो प्रस्तुत gadyansh में लेखक ने इस बात पर बल दिया है कि जिस प्रकार सौंदर्य में नवीनता होनी चाहिए उसी प्रकार भाषा में नवीनता आनी चाहिए। अगला यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न नंबर चौथा। प्रश्न क्या बोल रहा है? प्रश्न ये बोल रहा है यहाँ पे कि लेखक ने किसे अभिव्यक्ति का एक सशक्त माध्यम माना है। तो लेखक ने भाषा को युग चेतना की अभिव्यक्ति का एक सशक्त माध्यम को माना है। अगला यहाँ पे प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश में सर अच्छा व्याख्या किसका करना है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो जिसके नीचे लाइन खींची गई है बस इसी को बढ़ा चढ़ा के लिख दीजिए, यही क्या हो जाएगा रेखांकित अंश की व्याख्या। कहाँ से कहाँ तक? रमणीयता और नित्य नूतनता अन्योन्सरा अन्योन्याश्रित है और रमणीयता के अभाव में कोई भी चीज मान्य नहीं होता। बस इसी को आपको क्या करना है सर, बढ़ा चढ़ा के लिख देना है, बाकी आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो इसमें क्या लिखे दे लिखेंगे, सीधा आप लोग लिखेंगे कि भाषा की नवीनता ही उसकी सुंदरता और रमणीयता की द्योतक है। जो वस्तु रमणीय होगी वह नवीन भी होगी और जो नवीन होगी उसमें रमणीयता भी रहेगी। इस प्रकार नवीनता और रमणीयता एक दूसरे पर आश्रित हैं अथवा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। बिना रमणीयता के कोई भी वस्तु महत्वपूर्ण नहीं हो सकती। ठीक है ना।
अगला प्रश्न यहाँ पे, सर्जक की मौलिक उपलब्धि अभिव्यक्ति का प्रमाण है, क्या है? तो नित्य नूतनता किसी भी सर्जक की मौलिक अभिव्यक्ति की प्रमाणिकता क्या करती है? सूचित करती है। अगला प्रश्न है, किससे जकड़ा हुआ समाज आगे नहीं बढ़ सकता? तो सड़ी गड़ी मान्यताओं में जकड़ा हुआ समाज आगे नहीं बढ़ सकता, ठीक है ना? अगला यहाँ पे प्रश्न क्या है? रमणीयता और उद्दिष्ट शब्दों का अर्थ बताइए। तो रमणीयता मतलब होता है सुंदर या मोहक, और उद्दिष्ट का मतलब क्या होता है? बताया गया या फिर स्पष्ट किया गया होता है। अब यहाँ पे आपका क्या आएगा सर? padyansh आएगा। क्या आएगा? padyansh। बहुत ही प्यार से आंसर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, गुरुदेव एकदम तगड़ा है, एकदम आंसर देंगे, ठीक है ना। और अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किए तो यार शेयर कर दो, दबा के शेयर कर दो यार, हो जाना चाहिए शेयर, है कि नहीं? चलिए सर, यहाँ पे है क्या, सूख जाती मलिन लतिका जो धरा में पड़ी हो, तो पाँव के निकट उसको श्याम के ला गिराना, यो सीधे से प्रकट करना प्रीति से वंचित हो, मेरा होना अति मलिन और सुखते नित्य जाना। कोई पत्ता नवल तरु का पीत जो जो हो रहा हो, तो प्यारे के दृग युगल के सामने ला उसे ही। धीरे धीरे संभल रखना और उन्हें यूँ बताना, पीला होना प्रबल दुख से प्रोसिता सा हमारा। तो अर्थात यहाँ पे राधा पवन से कहती हैं कि यदि मधुर की भूमि पर, मथुरा की भूमि पर तुम्हें कहीं मुरझाई हुई लता दिखाई दे, तो उसे कृष्ण के पैरों के पास ला गिरा देना और इस प्रकार उसे समक्ष स्पष्ट से यह प्रकट कर देना कि प्रेम विहीन रहकर मैं भी उसी लतिका की तरह मुरझाकर सदा सूखते जा रही हूँ। और यदि नए पेड़ के पीले पड़ गए पत्ते पर तुम्हारी दृष्टि पड़े तो तुम उसे हमारे प्रियतम की आंखों के आगे उसे धीरे से रख देना और उन्हें बताना कि पति से बिछड़ी हुई स्त्री के समान मैं भी नित्य पीली पड़ती जा रही हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपका उत्तर देना रहेगा, लेकिन उससे पहले आप बढ़िया प्रश्नोत्तर संख्या डालिएगा। उसके बाद जहाँ पे gadyansh शुरू हो रहा है और जो खत्म हो रहा है उसको डॉट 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 करके फिल कर दीजिएगा, ताकि एग्जामिनर को भैया पता चल जाए कि हाँ बंदा जो है इसी का आंसर दे रहा है, क्योंकि दो ठो आता है, एक अथवा में करके आता है। सबसे पहला प्रश्न है, राधा पवन से पृथ्वी पर पड़ी हुई लता को क्या करने के लिए कहती है? तो राधा पवन से पृथ्वी पर पड़ी हुई लता को श्री कृष्ण के पांव पर गिरा देने को कहती हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे, सूखी लता से राधा कृष्ण को क्या संदेश देना चाहती हैं? तो सूखी लता से राधा कृष्ण को यह संदेश देना चाहती हैं कि मैं प्रेम से रहित होकर किस प्रकार नित्य ही सूखती और मलिन होती जा रही हूँ, ठीक है ना। अगला यहाँ पे प्रश्न है, पीले पत्ते को क्या यहाँ पे सर, पीले पत्ते को, जस्ट वेट यार, एक्चुअली में क्या है ना कि दिवाली के साथ छुट्टी है तो दिन मैं आप आ, आया हूँ यहाँ पे, तो ये हैंग हो गया मुझे लगता है, क्या हो गया यहाँ पे, चलिए।
कीड़ा आ गया था। जब कीड़ा भाई साहब आ जाएँगे तो यही होगा, है कि नहीं? कीड़ा बैठ गया था। चलिए अगला यहाँ पे पीले पत्ते को श्री कृष्ण के सामने लाने से राधा का क्या अभिप्राय है? तो पीले पत्ते को श्री कृष्ण के सामने लाने से राधा का अभिप्राय यह है कि मैं भी प्रोसित पतिका नायिका के समान पीली पड़ती जा रही हूँ, ठीक है ना। अगला है यहाँ पे आपका उपयुक्त padyansh का रेखांकित अंश की व्याख्या। जो रेखांकित मतलब जिसके नीचे लाइन खींचा गया है उसी को बढ़ा चढ़ा के लिख देना, काम खत्म। राधा कहती है कि हे पवन, यदि किसी नए वृक्ष पर कोई पत्ता पीला पड़ गया हो तो उसे प्रिय के सामने धीरे से रख देना और उन्हें बताना कि उसी प्रकार मैं भी प्रोसित पतिका नायिका के समान पीली पड़ती जा रही हूँ। अगला प्रश्न है, पाठ का शीर्षक और रचयिता का नाम। तो प्रस्तुत padyansh पाठ का जो शीर्षक पवन दूतिका है और इसके रचयिता कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध है। फिर यहाँ पे उपयुक्त उदाहरणों से व्यक्त रस का नाम लिखकर उसके अस्थायी भाव का उल्लेख कीजिए। तो प्रस्तुत उदाहरण में वियोग श्रृंगार रस है और इसका अस्थायी भाव क्या है सर? रति है। अगला है पोषिता सा में कौन सा अलंकार है? तो इसमें उपमा अलंकार है। फिर अगला है यहाँ पे आपका जीवन परिचय। सर किसका जीवन परिचय यहाँ पे? लेखक और सर कवि का जीवन परिचय, जो कि मैं आपको बोला हूँ तो वही बताऊँगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण वाले आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का यहाँ पे जीवन परिचय मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, ध्यान देना। साहित्यिक परिचय कह सकते हैं। इनका जन्म सन 1907 ईस्वी में, जन्म स्थान बलिया, माता पिता का नाम ज्योतिषमती अनमोल द्विवेदी, उपाधि डीलिट, भाषा संस्कृत और खड़ी बोली, प्रमुख रचनाएँ जैसे बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख, पुनर्नवा, नामदास का पोथा। इनकी मृत्यु 18 मई सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में हो गया था। ये तो ट्रिक है, लेकिन सर लिखेंगे कैसे? लिखेंगे ऐसे, कैसे लिखेंगे सर इनका साहित्यिक परिचय? ये आप लिखिएगा बस। क्या लिखेंगे? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म बलिया जिले के दुबे का छपरा नामक गाँव में एक सरयू पारी ब्राह्मण परिवार में सन 1907 ईस्वी में हुआ था। इन्होंने पारिवारिक परंपरा के अनुसार प्रारंभ में संस्कृति का अध्ययन किया और सन 1930 ईस्वी में काशी विश्वविद्यालय से ज्योतिषाचार्य की परीक्षा इन्होंने उत्तीर्ण किया। उसी वर्ष प्राध्यापक होकर शांति निकेतन चले गए और सन 1940 से 1950 ईस्वी तक वहां हिंदी भवन के निदेशक के पद पर कार्य करते रहे और सन 1950 में हजारी प्रसाद द्विवेदी काशी विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए और इससे एक वर्ष पहले ही लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा इन्होंने डी लिट की सम्मानित उपाधि प्राप्त किया था और भारत सरकार ने उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इन्हें पद्म भूषण उपाधि प्रदान किया और इनका देहांत 18 मई सन उन्नीस सौ उन्यासी को हो गया था। ठीक है, अब इनकी प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं? तो इनकी प्रमुख रचनाएं आप लिख सकते हैं, जैसे इनकी उपन्यास बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख, अनामदास का पोथा, पुनर्नवा, साहित्य शास्त्री और आलोचनात्मक ग्रंथ कौन कौन से? सूरदास, कबीर, साहित्य का मर्म, साहित्य सहचर, कालिदास की लाली योजना, निबंध संग्रह अशोक के फूल, कुटज, विचार प्रवाह, विचार और वितर्क, कल्पलता और आलोक पर्व, इतिहास, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य की भूमिका और हिंदी साहित्य इत्यादि इनके क्या है, इतिहास है। ठीक है ना। उसके बाद इनका साहित्यिक योगदान में क्या लिखेंगे, आप सीधा लिख दीजिएगा कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने चार महत्वपूर्ण उपन्यासों की रचना की, जिनके नाम बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख, पुनर्नवा, अनामदास का पोथा। सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर आधारित यह उपन्यास द्विवेदी जी गंभीर विचार शक्ति के प्रमाण है और इतिहास और कल्पना के समन्वय द्वारा लेखक ने अपने उपन्यास साहित्य को आकर्षक रूप प्रदान किया हुआ है। ठीक है ना। फिर उसके बाद आपका लिखेंगे सर जी क्या, कहानी का सारांश। ये आपके पेपर में आता है कहानी का सारांश। सर ये कहानी का सारांश किस पर है, ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश है। आप पेपर में देखेंगे तो हर साल पेपर रिपीटेड है, बहुत ही सिंपल है, कुछ है नहीं। एक राजा होता है जो कि ध्रुव यात्रा यानी कि यात्रा पर जाता है विजय प्राप्त करने के लिए, फिर वो जीत कराता है, उसके बाद अपनी प्रेमिका से मिलता है, लेकिन प्रेमिका कहती है अभी विवाह नहीं करेंगे क्योंकि आप दूसरी ध्रुव यात्रा पर जाइए विजय प्राप्त करने के लिए, लेकिन उसका जाने का मन नहीं था और इसी से तंग आकर वो अपने आप को गोली मार लेता है। That's all, और कुछ भी नहीं। चलिए चलिए, ध्रुव यात्रा एक मनोवैज्ञानिक कहानी है। कहानीकार जैनेन्द्र की उत्कृष्ट कहानियों में से एक है, यानी कि इसके कहानीकार कौन है सर, जैनेन्द्र कुमार। राजा रिपुदमन बहादुर की उर्मिला नामक एक प्रेमिका है जिससे वह पहले विवाह के विषय में अपनी लक्ष्य सिद्धि के कारण मना कर चुका था। वह उत्तरी ध्रुव की यात्रा के लिए जाने से पूर्व अपनी प्रेमिका से पति पत्नीवत संबंध बना चुका था, जिसके परिणाम स्वरूप उसका एक पुत्र भी जन्म हुआ था। और उत्तरी ध्रुव की यात्रा तो उसने पूर्ण कर ली थी, लेकिन उसका मन क्या होता था सर, व्याकुल रहता था। क्या रहता था, व्याकुल रहता था। वह भारत लौटा और उसके स्वागत में जोर शोर से तैयारियां शुरू हुई, ठीक है ना। वह बंबई से दिल्ली आ गया और यह सब समाचार उर्मिला समाचार पत्रों के माध्यम से पढ़ रही थी। रिपुदमन को नींद कम आती थी और उसका मन काबू नहीं रहता था, अतः वह उपचारार्थ मारुति आचार्य के पास पहुंचा और मारुति ने उसे विजेता कहकर पुकारा। उसने कहा कि मैं रोगी हूँ, विजेता छल है। उसने रिपुदमन से अगले दिन तीन बजकर बीस मिनट पर आने के लिए कहा तथा डायरी में पूरा दिनचर्या एवं खर्च लिखने के कहकर उसे विदा कर दिया और अगले दिन वह समय पर पहुंचा। कौन? राजा रिपुदमन। किसके पास? आचार्य मारुति के पास, ठीक है ना। और आचार्य ने यह सब देखकर कहा कि तुम्हें कोई रोग नहीं है, तुम्हें अच्छे संबंध मिल सकते हैं और उन्हें चुन लो। विवाह अनिष्ट वस्तु नहीं है, मतलब कि खराब चीज नहीं है, वह तो गृहस्थ आश्रम का द्वार है। लेकिन रिपुदमन ने कोई जवाब नहीं दिया। तब मारुति ने परसों मिलने की बात कही। अगले दिन वह सिनेमा गया। कौन? राजा रिपुदमन सिनेमा गया तो वहां पर भेंट हुई किससे? उर्मिला से, जो कि उसकी क्या थी? प्रेमिका थी, ठीक है ना। और वह बच्चे को भी साथ लाई थी। रिपुदमन ने बच्चे को लेना चाहा, लेकिन उर्मिला ने उसे कंधे से चिपकाए जीने पर चढ़ती गई। जीने मतलब सीढ़ियों पर चढ़ती चली गई, वो भी मूवी देखने गई थी। हाँ, उसने घंटी बजाकर एक आदमी को बॉक्स पर बुलाया और दो आइसक्रीम लाने का आदेश दिया। रिपुदमन ने उर्मिला से बच्चे का नाम के नाम के विषय में पूछा तो उसने मुस्कुराते हुए कहा कि अब नाम क्या तुम ही रखोगे? क्योंकि भैया जैसी बच्चा पैदा हुआ ये छोड़कर भाग गया, ठीक है ना, वो लो ले लिया था तो इसीलिए वो गुस्सा थी कुल मिला के। उसके बाद देखिए तो उसने दो नाम सुझाए, कौन? राजा रिपुदमन ने, किससे? उर्मिला को। लेकिन उर्मिला के ने कहा कि नहीं, मैं इसे वधु कहती हूँ। और सिनेमा देखना बीच में छोड़कर दोनों आ, बीती ज़िंदगी के बारे में चर्चा करने लगे। और रिपुदमन ने कहा कि उर्मिला तुम अभी भी मुझसे नाराज़ हो। उर्मिला बोली कि मैं तुम्हारे पुत्र की माँ हूँ, तुम अपने भीतर के वेग को शिथिल न करो, तीर की भांति लक्ष्य की ओर आगे बढ़ो और याद रखो कि पीछे एक है जो इसी के लिए जीती है कि मतलब आप आगे बढ़ते जाइए और मैं आपका सहयोग करूँगी, ऐसा उर्मिला बोल रही है। राजा तुम्हें रुकना नहीं है, पथ अनंत हो, यही गति का आनंद है। राजा ने कहा कि मैं आचार्य मारुति के यहाँ गया था और उसने विवाह का सुझाव दिया, तो उर्मिला ने उसे ढोंगी कहा। नहीं भैया वो ढोंगी है, विवाह के चक्कर में ना पड़ो, अभी जाके आप यात्रा पूरी करो। तथा कहती है कि वही प्रगतिशील में बाधक है, तेजस्विता का अपहर्ता है। रिपुदमन कहता है कि मुझे जाना ही होगा, तुम्हारा प्रेम दया नहीं जानता। इसके बाद वह दिए गए समय अनुसार मारुति आचार्य से मिलने जाता है। उनके पूछने पर वह उर्मिला के विषय में बताता है। आचार्य कहता है कि ठीक है, तुम उसी से शादी कर लो, वह धनंजय की बेटी है, वह मेरी बेटी है, मैं उसे समझा दूँगा। उर्मिला आचार्य से मिलती है तो वह भी अनेक प्रकार से उसे समझाता है। फिर रिपुदमन उससे पूछ पूछता है कि तुम आचार्य से मिली, अब बताओ मुझे क्या करना चाहिए। तो उर्मिला कहती है, यानी वह कहती है कि तुम्हें अब दक्षिणी ध्रुव पर जाना चाहिए। वह सरलैंड द्वीप के लिए जहाज़ तय कर लेता है तथा परसों की जाने की बात कहता है। इस पर उर्मिला कहती है नहीं राजा, परसों नहीं जाओगी। रिपुदमन कहता है कि मैं स्त्री की बात नहीं सुनूँगा, मुझे प्रेमिका के मंत्र का वरदान है। और यह खबर सर्वत्र फैल जाती है। रिपुदमन दक्षिणी ध्रुव की यात्रा पर जा रहा है। उसके बाद उर्मिला भी कल्पना में खो जाती है और राष्ट्रपति की ओर से दिया गया भोज हो रहा होगा, सब राष्ट्रदूत होंगे, सब नायक और दलपति होंगे। और वहीं पर तीसरे दिन उसने अखबार में पढ़ा कि राजा रिपुदमन सवेरे खून में सने पाए गए और खून का कनपटी के आर पार निशान था। और अखबारों ने अपने विशेषांक में मृतक के तकिए के नीचे मिले पत्र में को भी छापा था। उसमें यात्रा को निजी कारणों से किया किया जाने वाला बताया गया था। कहा गया था कि मुझे वापस जाने का मन नहीं था और दक्षिणी ध्रुव में एकांत में मृत्यु सुखकर होती है। उस पत्र की अंतिम पंक्ति में मुझे मतलब यह भी लिखा गया था, मुझे संतोष है कि मैं किसी भी किसी की परिपूर्णता में काम आ रहा हूँ, मैं पूरे होशो हवास में अपना काम तमाम कर रहा हूँ। भगवान मेरे प्रिय के अर्थ मेरी आत्मा की रक्षा करे और लक्ष्य के प्रति उड़ान भरी।
करुणा का क्या हो गया, अंत हो जाता है। तो ये रहा आपका हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले टॉपिक और ये जो इंपॉर्टेंट वाले मैं टॉपिक सभी सभी आपको कराया हूँ, आप इसे तैयार कर लीजिए। मैं गारंटी देता हूँ सर पैंतालीस नंबर आपका कहीं जाने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें मैंने आपके पैंतालीस नंबर के पूरे पूरे टॉपिक को कवर कराया है और ऐसे टॉपिक मैंने कवर कराया जो कि आपके पेपर में भाई साहब आ सकते हैं। तो ये टॉपिक आप पढ़ लीजिएगा और ये तैयार करके जाइएगा, गारंटी सर हमारी है। सर सौ में सौ एकदम पूरी तैयारी करवा देंगे, आप चिंता मत करिएगा सर, आप लोग चिंता बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है ना। ऐसी वीडियो के लिए सर चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ सर शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, thank you, जय take care, bye bye.